डियर स्टूडेंट्स, बोर्ड ने आपके लिए मॉडल पेपर जारी कर दिया है और विषय विज्ञान है, कक्षा दस है, इसका पूरा सॉल्यूशन देखेंगे। 2022-23 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको इसकी तैयारी करनी होगी। इसमें जो पैटर्न चेंज हुआ है, इसमें आपको बता दूँ मैं, प्रारंभ के पंद्रह मिनट तो आपको जो है प्रश्न पत्र पढ़ने को मिलेंगे, उसमें इसके बाद में आपको दो खंडों में ये पेपर डिवाइड मिलेगा, जिसमें खंड अ और खंड ब होगा, ठीक है। खंड अ से लेकर के ब तक सारा का सारा जो है तीन खंडों में, खंड क, ख और ग में विभाजित होगा, ठीक है। खंड खंड क जो है इसमें आपको ओ एम आर सीट पे जो है खंड क का आंसर देना होगा, जो कि एक एक अंकों के होंगे और जिसके लिए समय आपको एक घंटा मिलेगा। और खंड ख और ग इन दोनों को सॉल्व करने के लिए जो खंड ब में आएंगे तो इन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको दो घंटे का समय मिलेगा, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे जिसको आपको लिख करके सॉल्व करने होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप समझ गए होंगे पैटर्न क्या है, और अभी और जब मैं सॉल्यूशन कराऊंगा तो ये पैटर्न और भी बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। सभी विषय आपके अपलोड किए जा रहे हैं विद फुल सॉल्यूशन, इसी चैनल पर मिलेंगे और कहीं नहीं आपको पूरे सॉल्यूशन के साथ में हर एक प्रश्न का उत्तर। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? तो जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन जो है स्वच्छ मंडल यानी कि कॉर्निया पर होता है। तो ख ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन वोल्टता को निरूपित करता है? तो इसमें जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो गया हमारे पास में किया गया कार्य बटे में विद्युत धारा गुणा में समय, यानी कि जो आपका वर्क अपॉन में आपका करंट इनटू में टाइम होता है, ठीक है। तो हमारा जो है वोल्टता को निर्देशित करेगा, ठीक है। तो हमारा जो कौन सा आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है आपसे निम्नलिखित में से किस स्थिति में कोई अवतल दर्पण वस्तु से बड़ा वास्तविक और बड़ा, ध्यान रखना वास्तविक बड़ा प्रतिबिंब बना सकता है। तो स्थिति कौन सी होगी? तो स्थिति होगी हमारी जब वस्तु दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच हो। जब वस्तु दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच हो, तो हमारा जो है यहाँ पे ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे। मैंने ये क्वेश्चन सारे आपको अच्छे तरीके से डिटेल जो है इसके ऊपर लेक्चर दिया हुआ है। मॉडल पेपर्स तो मैं सॉल्व करवा ही रहा हूँ, साथ साथ में आपके लिए जो साइंस के नोट्स दिए गए हैं अगर आप उसको पढ़ लेते हो तो फिर आप और भी अच्छे हो जाओगे, अपने आप को जो है थोड़ा सा क्लियर समझोगे कि हाँ एग्जाम में जो चैप्टर्स आते हैं उनकी कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे। चौथा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया कक्षा में सबसे पीछे बेंच पर बैठा कोई विद्यार्थी श्याम पट पर लिखे अक्षरों को पढ़ सकता है परंतु पाठ्य पुस्तक में लिखे अक्षरों को नहीं पढ़ सकता। तो निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो इसमें देखिए जब वो पीछे बैठ करके यानी कि श्यामपट पर, श्यामपट कहाँ है, दूर है उससे, पीछे बैठा है, अगर वो पीछे बैठा है तो श्यामपट जो है उससे दूर है, लेकिन जो पुस्तक पढ़ रहा है तो वो पुक्ष, जो आपका पुक्ष, पुक्ष, पुस्तक है उसमें क्या है, अक्षरों जो हैं उसके पास में है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि हमारे को क्या बताना है यहाँ पे, चार ऑप्शन में से कौन सा सही हो जाएगा। तो विद्यार्थी जो है वो क्या प्रॉब्लम आ रही है विद्यार्थी को, तो विद्यार्थी को प्रॉब्लम ये आ रही है कि नेत्र का निकट बिंदु जो है उससे दूर हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु उससे दूर हो गया है, इसीलिए वो पाठ्य पुस्तक में लिखे अक्षरों को नहीं पढ़ पाता है, जबकि सबसे पीछे बेंच पर बैठ करके कोई विद्यार्थी सांप पर, श्याम पट पर यानी कि ब्लैक बोर्ड पर लिखे अक्षरों को पढ़ सकता है, ठीक है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट पांचवें पे। पांचवा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है पाँच प्रतिरोधकों जिसमें प्रत्येक का प्रतिरोध एक बटे पाँच ओम है का उपयोग करके कितना निम्नतम प्रतिरोध बनाया जा सकता है। ये निम्नतम की बात कर रहा है तो निम्न निम्नतम आपको बताना है, तो निम्नतम जो है आपको मिनिमम बताना है। तो आप जैसे ही आप देखेंगे इसको और आपको ये पता है कि निम्नतम प्रतिरोध कैसे प्राप्त किया जाता है, तो आपका तो एक होता है सीरीज में समांतर श्रेणी होगा, एक तो समांतर श्रेणी होता है और एक आपका पार्श्व श्रेणी होता है। तो निम्नतम किसमें होता है ये आपको अच्छी तरह से पता है। तो जब हम इन पाँचों प्रतिरोधों को, क्योंकि पाँच प्रतिरोध है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, पाँच प्रतिरोध को जोड़ते हैं तो टोटल हमारे पास कितना हो जाएगा, इसको समांतर क्रम में जोड़ दीजिए तो मिनिमम मिल जाएगा, तो यानी कि न्यूनतम मिल जाएगा। तो समांतर क्रम में अगर हम जोड़ते हैं तो इस तरह का सर्किट बनेगा, आपको पता ही है। इसमें जो है पहला प्रतिरोध अगर मैं जोड़ूँ तो इस तरह से आपका पहला हो जाएगा, फिर आपका ये दूसरा हो गया, इसी तरह से ये तीसरा हो जाएगा। इसी तरह से हम सारे जोड़ लेते हैं फटाफट, चार हो गए और ये पाँच हो गया। तो ये पाँच प्रतिरोध हमने समांतर क्रम में जोड़ दिए। सब में एक बटे पाँच ओम प्रतिरोध जो है आपका है, सब में पाँच, एक बटे पाँच ओम है। तो हम इसका इक्विवेलेंट निकालें तो एक बटे आर इक्विवेलेंट कितना निकल जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन में पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो आर वन प्लस में are two plus एक बटे आर थ्री प्लस में एक बटे आर फोर प्लस में एक बटे आर फाइव. तो इस तरह से एक दो तीन चार प्रतिरोध सब में क्या एक बटे पाँच है। तो हम यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करें तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एक बटे एक बटे पाँच, ये पहला आर वन, इसी तरह से एक बटे एक बटे पाँच are to, इसी तरह से आपका दूसरा एक बटे एक बटे पाँच आर थ्री, इसी तरह से एक बटे एक बटे पाँच आर फोर और फिर आपका एक बटे एक बटे पाँच। तो ये सारा R one R two R three R one R two R three की जगह सारे मान रख दिए। अब इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो ये कितना सीधा सीधा आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा ये पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच, यानी कि टोटल हो गया पच्चीस ओम। और ये कितना आया, एक बटे आर इक्विवेलेंट के, इसका इसका मान आया पच्चीस, क्योंकि उल्टा करेंगे तो ये सारा का सारा पाँच जो है नीचे से ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास पच्चीस आ गया। अब पच्चीस ओम तो आ गया।
और जब आर इक्विवेलेंट निकालना है तो आर इक्विवेलेंट निकालूँगा तो ये 25 जो है, ये 25 कहाँ चला जाएगा? एक बटे पच्चीस हो जाएगा। ये इसके उल्टा आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो ना इसको। आप देखो यहाँ पर आर इक्विवेलेंट है, ठीक है, ये कितना है? 25। अब इसको तिर्यक गुणा करो तो ये एक बराबर क्या हो जाएगा? आर इक्विवेलेंट 25, ठीक है। अब मुझे एक आर इक्विवेलेंट चाहिए तो मैं 25 को इधर लाऊँगा तो 25 क्या हो जाएगा? एक बटे पच्चीस हो जाएगा। तो एक बटे पच्चीस ओम जो है हमारा मिनिमम आएगा, तो ख ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया आपको? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, दिए गए चित्र के अनुसार कागज के तल में स्थित किसी क्षैतिज तार में पूर्व से पश्चिम, यानी कि आपका जो आपको पता ही है इस तरह से आपका ये दिया गया है, यहाँ पे ये पूर्व है आपका और यह है पश्चिम, ये आपका उत्तर और ये हो गया आपका दक्षिण, ठीक है। पूर्व से पश्चिम की ओर कोई नियत धारा प्रवाहित हो रही है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उत्तर से दक्षिण की ओर उस बिंदु पर होगी जो, अब ये क्या पूछ रहा है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बतानी है और इसको जो है आपको सिंपली देख लेना है कि कहाँ होगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा तार के ठीक नीचे होगी, यानी कि तार के ठीक नीचे यानी कि दक्षिण की तरफ, तो तार के ठीक नीचे हमारा जो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ख नंबर सही, ठीक है। अब ये कैसे आता है तो अभी मैं आगे आपको बता दूँगा इस, क्योंकि ये क्वेश्चन दोबारा आएगा बड़े क्वेश्चन में, तो उसमें हम इसको डिस्कस कर लेंगे। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा अनंत पर स्थित किसी वस्तु का प्रतिबिंब अत्यधिक छोटा बनेगा? तो अनंत पर स्थित किसी वस्तु का छोटा प्रतिबिंब बनाना है तो हमारे को क्या यूज करना होगा, तो हमारे को यूज करना होगा सारे दर्पण यूज कर सकते हैं हम अनंत से। सारे दर्पणों में क्या होगा, अत्यंत छोटा बन जाएगा। अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल लेंस और उत्तल लेंस, ये सारे के सारे सही हैं। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट पार्ट, अब ख खंड आ चुका है। अब इस ख खंड में जो है आपको फिर से एमसीक्यू है, पहले इसको देख लेते हैं। तो ख खंड में जो है आपका एक मिश्र धातु है, तो मिश्र धातु क्या होता है, तो मिश्र धातु हमेशा जो है वो क्या होता है, एक जो है हमारा एक समांगी मिश्रण होता है। तो यहाँ पे ख ऑप्शन, ग ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पे, निम्नलिखित में से असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानिए। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कौन सा होता है ये आपको बताना है। और यहाँ पर देखिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और चारों में से आपको यहाँ पर क ख ग घ में से चुनना है। चारों देख लीजिए पहले, फिर मैं आपको समझा देता हूँ कि इसमें आंसर कौन सा होगा। असंतृप्त देख लीजिए पहले, असंतृप्त आपको बताना है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ख। अब ख जो हमारा आंसर है वो असंतृप्त के लिए है। अब यहाँ पे बी और डी, अब बी आपका यानी कि ये वाला डी और ये वाला बी, ये असंतृप्त है। क्यों है? तो जिनमें डबल बॉन्ड आ जाता है वो कौन से होते हैं? असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। तो हमारा आंसर अब समझ में आ गया आपको आंसर कैसे चूज करते हैं।
नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं। अगला जो पार्ट है इसमें पूछा गया ठोस कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है तथा साथ में ऊष्मा उत्पन्न करता है। इस प्रक्रिया को चूने चूने का बुझना कहते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जल में घुल करके इसका विलयन बनाता है, जिससे चूने का पानी कहते हैं। निम्नलिखित में कौन सा कथन चूने के बुझने तथा इस विलयन विलयन बनने के लिए सत्य है, इसके विलयन बनने के लिए सत्य है, ये आपको बताना है। तो आपका जो विलयन है इसमें क्या हो रहा है, देखिए जब चूने की बात कर रहे हैं तो चूने में क्या थी, ऊष्मा थी, तो ये कैसी अभिक्रिया हो गई, तो ये अभिक्रिया जो है हमारी कैसी हो जाएगी, तो ये अभिक्रिया जो है हमारी ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है। ये कैसी अभिक्रिया है, ऊष्माक्षेपी है, जानते ही है, इस, इसमें ऊष्मा निकलती है, ठीक है। तो ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो गई। साथ ही साथ इसमें पीएच क्या होगा, तो पीएच जो है वो ज़्यादा होगा, ठीक है, सात से अधिक होगा, तो परिणामी विलयन का पीएच जो है सात से ज़्यादा होगा, तो सी भी सही है, तो बी और सी हमारा सही है। तो ऑप्शन कौन सा सही है इसमें, तो हमारा जो है ख ऑप्शन, जिसमें बी तथा सी दोनों सही हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट पार्ट जो है ग्यारहवें नंबर, एक परमाणु की परमाणवीय त्रिज्या का निम्नलिखित में कौन सा सही प्रदर्शन है। परमाणुवीय त्रिज्या जो होती है वो या तो आपके गोले पे जो है सेंटर से आपका जो है शेल के बाहर होगी, केंद्र वाले शेल से बाहर वाले पे होगी या उससे भी बाहर वाले पे होगी, ठीक है। तो आपका देखिए यहाँ पर केंद्र से ये आपका इस बाहर वाले पे आया हुआ है और यहाँ पर भी इस केंद्र से ये बाहर वाले पे आया हुआ है। बाकी देख रहे हैं आप तो ये केंद्र के अंदर ही है, देख रहे हैं आप, और ये बाहर ही है, इसका केंद्र से कोई लेना देना नहीं है और ये केंद्र के अंदर ही है, ठीक है ना, अंदर वाले पे ही है। तो आपका जो यहाँ पे आंसर देखने को मिल रहा है, एक तो ये सही है जो केंद्र से लेके आपके बाहरी सेल पे है, और यहाँ पर भी जो ये केंद्र से लेके बाहरी सेल पे है, ये भी बाहरी सेल है के वाला, और ये आपका एम वाला। अगर एल पे भी होता तो भी वो सही होता, लेकिन यहाँ पर एल पे कोई नहीं है। यहाँ पे देख रहे हैं आप, तो ये दोनों डायग्राम क्या है, ये रॉन्ग है। तो हमारा आंसर कौन कौन सा हो जाएगा, सेकंड और थर्ड। अगर सेकंड और थर्ड है तो हमारा ऑप्शन जो है इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, हमारा ऑप्शन नंबर हमारा सही हो जाएगा टू एंड थर्ड ख। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट पार्ट पे। नेक्स्ट पार्ट में है कॉलम ए में दिए गए रासायनिक पदार्थों का सुमेलन कॉलम बी में दिए गए उनके अनुप्रयोगों से कीजिए। तो कॉलम ए और कॉलम बी को देखते हैं, तो कॉलम ए और बी को देखिए ध्यान से और फिर समझिए इसमें क्या हमारा सही आने वाला है। तो कॉलम ए में जो है आपको ब्लीचिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा है, धावन सोडा है और सोडियम क्लोराइड है। इधर कांच का विरंचन है, इसके बाद में एच टू एंड तथा सी एल का, सी एल टू का उत्पादन है, हाइड्रोजन और क्लोरीन का उत्पादन है, विरंजन है और प्रति अम्ल है।
तो यहाँ पर जो हमें आंसर सही बताना है, इसको मैच कर लेते हैं। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा, देखिए इसमें जो है हमारा ब्लीचिंग पाउडर, ये क्या है? तो सभी को पता है कि ये क्या है, विरंजक है, तो हमारा सी से इसको मिला देते हैं, ठीक है। अच्छा, बेकिंग सोडा क्या है? तो बेकिंग सोडा जो है ये कैसा अम्ल है हमारा? तो ये हमारा प्रति अम्ल है, तो हम इसको डी से मिला देते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है आपका धावन सोडा, तो धावन सोडा क्या है? तो धावन सोडा कांच का विरचन करने के लिए उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पर इसको ए से मिला देते हैं। बचा हुआ डी पार्ट, तो डी पार्ट को देखते हैं सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम क्लोराइड, सोडियम और क्लोराइड है, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड से क्या बनेगा, क्लोराइड आ गया यहाँ पे, तो यहाँ पे क्लोरीन आ रहा है, तो ये हमारे पास में आ गया बी से, ठीक है। तो अब देखते हैं हमारा ऑप्शन कौन सा मैच होता है, ए डी, ए के साथ में, ए के साथ में सी, ए के साथ में सी, ठीक है, ये रहा ए के साथ में सी, और बी के साथ में हमारा डी, सी के साथ में हमारा ए और डी के साथ में हमारा बी। तो हमारा जो ग ऑप्शन है ये करेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तेरहवें क्वेश्चन की बात करते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है, खाली स्थान नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। तो आपको अच्छी तरह से पता है क्या लाल करता है, तो हमारा जो अम्ल होता है, अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है। चौदह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। अब इसमें चौदह नंबर में है, चूने के पानी से भरी परखनली में जब मुंह द्वारा फूका जाता है तब चूने का पानी किसकी मौजूदगी के कारण दूधिया हो जाता है। तो देखो, चूने के पानी से भरी परखनली है और मुंह से आप फूंक रहे हो, तो जब मुंह से फूकोगे तो आप ऑक्सीजन तो दोगे नहीं, दोगे क्या, कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 फेंकोगे ना मुंह से, तो यहाँ पे ख ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसमें तो क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है आपका। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पंद्रह नंबर पे। कुछ डायनासोरों में एक पर एक एक पर मौजूद थे, एक पर मतलब पंख जैसे है ना, जिसको पिच्छ बोला गया है, किंतु वे उड़ नहीं सकते थे। लेकिन पक्षियों में पर पंख होते हैं जो उन्हें उड़ने में मदद करते हैं। तो विकास के संदर्भ में इसका क्या अर्थ जो है आपको बताना है कि क्या अर्थ हुआ। तो यहाँ पर जो हम आंसर देखेंगे इस सभी आंसर्स को, तो यहाँ पर देखेंगे कि जो डायनासोर के पंख तो थे लेकिन वो उड़ नहीं सकते थे, लेकिन डायनासोर आज नहीं है, बहुत हजारों साल पहले थे। अब पंख पक्षी जो हैं वो हैं और उनके पास भी पर हैं जो डायनासोर के पास थे। इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं कि जो ये डायनासोर्स थे ये सरीसृप थे, और जो हमारा पक्षी की उत्पत्ति जो है सरीसृपों से ही हुई है, क्योंकि इनके पंख पंख थे तो इनके भी पंख हैं, लेकिन ये डायनासोर थे और ये पक्षी बन गए, छोटे हो गए। तो हमारा घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पक्षियों की उत्पत्ति सरीसृपों से हुई है। सोलह नंबर क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सोलह नंबर में, यदि किसी जीव का जीवाश्म पृथ्वी की अपेक्षाकृत गहरी परतों से प्राप्त हुआ है तब हम भविष्यवाणी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? हम ये भविष्यवाणी कर सकते हैं, देखो क्योंकि ये पृथ्वी पृथ्वी की अपेक्षाकृत गहरी परतों से प्राप्त हुआ है। मतलब आप मान नहीं सकते कि पृथ्वी में कितनी गहरी परतों से प्राप्त हुआ है। तो इसका मतलब हम भविष्यवाणी से ये कह सकते हैं कि पृथ्वी पर जो ये जीवाश्म है, ये कई हजारों पूर्व पूर्व जो है आए हुए होंगे या विलोप हुए होंगे ना। तो यहाँ पे ख ऑप्शन करेक्ट हो जाए, जियो का विलोपन या विलोप हजारों वर्ष पूर्व हुआ होगा, इसीलिए तो वो पृथ्वी के अंदर है। पृथ्वी तो आज आज की बनी हुई नहीं है, कभी की बनी हुई है, तो बहुत हजारों वर्ष पूर्व की जो है ये विलोप हुए होंगे। इसके बाद जो है सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह नंबर है, चित्र में भाग ए, बी और सी किस क्रम में होते हैं? तो देखो यहाँ पर हमारा क्रम दिया गया है और इस क्रम में जो है हमारा ए क्या होता है, तो ए जो होता है हमारा ये प्रांकुर होता है, आपको सभी को पता है, ठीक है ना, ये हमारा प्रांकुर होता है। और जो हमारा बी होता है ये क्या होता है, ये हमारा होता है बीज पत्र, बीज पत्र, ठीक है। अब ये बीज पत्र हो गया, तो सी क्या होता है हमारा मूलांकुर होता है। अगर ये सब यहाँ इस लाइन से सही है तो यहाँ पर आंसर कौन सा सही है? सबसे पहले प्रांकुर देखते हैं, प्रांकुर इसमें है, दूसरे पे बीज पत्र, तीसरे मूलांकुर, तो ग ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। इसमें क्या पूछा गया है आपसे, अमृता देवी, यहाँ पे देवा नहीं है देवी है, ठीक है, ये मिसप्रिंट है। बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार भारत सरकार द्वारा किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो सभी को अच्छी तरह से पता है कि अमृता देवी राष्ट्रीय पुरस्कार जो है ये जीव वन संरक्षण के लिए प्रदान किया जाता है। का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीसवां जो क्वेश्चन है इसमें है, यदि मटर के एक गोले, एक गोल तथा हरे रंग के बीज वाले पौधों, यानी कि ये तो गोल बता रहा है और ये आपका हरे रंग के बीज को बता रहा है, ठीक है ना। ये क्या बता रहा है आपका डबल आर जो है, कैपिटल आर, वो बता रहा है गोल, और जो आपका ये डबल वाई है ये बता रहा है हरे, ठीक है, ये चीज समझ में आ गई, हरे झुर्रीदार। अच्छा, यहाँ पर, यहाँ पर जो है ये क्वेश्चन में और कुछ बोल रहा है। देखिए, यदि मटर के एक गोल तथा हरे रंग के बीज वाले पौधे आर आर वाई वाई झुर्रीदार तथा पीले रंग के बीज वाले पौधे आर आर और कैपिटल वाई वाई में संकरण कराया जाए तो एफ वन के बीज कैसे प्राप्त होंगे? तो देखो इनके जो बीज प्राप्त होंगे मैं बता देता हूं, आगे जाके हम इसको डिस्कस करेंगे कि वो बड़ा क्वेश्चन आएगा, वहां पर हम इसको डिस्कस कर लेंगे। हर जगह डिस्कस करेंगे तो वीडियो जो है लंबी हो जाएगी। तो हमारा हो जाएगा गोल और पीले आंसर जो है इसका सही होगा, ठीक है। क्या मिलेगा हमें? गोल और पीले मिलेंगे। अब मैं बताऊंगा गोल और पीले कैसे मिलेंगे, ठीक है, आगे हम आगे क्वेश्चन में डिस्कस कर लेंगे। बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित चित्र में अंकित ए मादा जननांग तंत्र के किस भाग को प्रदर्शित करता है? तो अंकित ए जो ये बोल रहा है, ये वाला चीज जो है ए से डिनोट किया है इसने, तो ये पूछ रहा है कि ये डिनोट किया हुआ है ये वाला चीज जो आप देख रहे हैं ये क्या है? तो आपने सभी ने आंसर समझ लिया होगा कि ये क्या है। तो ये जो है आपका क्या है, अंडाशय है। तो यहाँ पर घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।